अगर आप stock market में काम करते हैं और ख़ासकर intraday में अगर काम कर रहे हैं तो आपको नंबर के साथ खेलना आना चाहिए। नंबर के साथ खेलने से मतलब है कि आपको इंडिकेटर्स के बजाय डाटा पॉइंट रहता है, उस पर अगर आप ज़्यादा फोकस करोगे तो काफ़ी अच्छा मुनाफा होगा। और उसका मैं आज प्रूफ भी दूंगा और रियल एग्जांपल, ऐसा भी नहीं है कि कोई आपसे छुपी हुई बात है, क्योंकि आपको एक बात समझनी होगी, intraday में एल्गोरिज्म काम करता है, एल्गोरिज्म का पूरा डाटाबेस रहता है। intraday में वही इंसान कमाएगा जो एल्गोरिज्म को बीट करे। अब एल्गोरिज्म को हम इतनी आसानी से बीट कर सकते नहीं कि इंडिकेटर्स वगैरह इनके बलबूते पे अगर एल्गोरिज्म बीट हो जाता तो पूरी दुनिया फिर सभी मतलब इंडिकेटर्स के बलबूते पे ही काम करता करते। और ऐसा भी नहीं कि इंडिकेटर काम नहीं करते हैं, इंडिकेटर का एक अपना नियम है। इंडिकेटर एक निश्चित समय पे, एक निश्चित स्टॉक पर, एक निश्चित टाइम पर और एक निश्चित टाइम फ्रेम पे काम करते हैं। तो वो कैसे, क्या इंडिकेटर्स के बारे में क्या है कि मैं टोटल बताऊंगा कि कैसे काम करते हैं, कौन सा किस पे काम करेगा, क्या नहीं है। वक्त वक्त पे वो बदलते रहते हैं, हर एक स्टॉक पे, हर एक टाइम फ्रेम पे, हर एक समय पे बदलते रहते हैं। तो इंडिकेटर्स आपको जितना आसान लग रहा है कि ट्रेंड लाइन खींच के ना मान लीजिए, या M S A D, R S I वगैरह इनको देख के ना मान लीजिए कि आप इतना आसानी तरीके से मतलब ट्रेड लेके मुनाफा कमा सकते, तो फिर सभी यही काम करते, इतना आसान होता तो। और यह भी बात मान समझ लीजिए आप कि अगर कोई एनालिस्ट आपको स्टॉप लॉस के साथ अगर कोई स्टॉक बता रहा है, है ना, तो ये मान लीजिए कि जब उसको उसके स्टॉक पे क-, मतलब कॉन्फिडेंस नहीं है, स्टॉप लॉस दे दिया मतलब कि एक तरीके से उसको उसके स्टॉक पे कॉन्फिडेंस नहीं है। स्टॉप लॉस इसलिए नहीं होता है कि स्टॉक मान लीजिए हमारी दिशा के विपरीत विपरीत जाता है तो हमारा नुकसान कम हो। स्टॉप लॉस का महत्व यह है कि जो हमारा प्रॉफिट हो रहा है, मान लीजिए कि उसमें अगर गिरावट आती हो तो प्रॉफिट प्रॉफिट है, वो एक बार हमारे पास आ गया है तो वो हमारी मेहनत है, वो कम नहीं हो इसलिए है, न कि हमारा जो ओपनिंग बैलेंस है वो भी कम करके चले जाए। तो आप स्टॉप लॉस को भी समझिए, जैसा मार्केट में बताया जा रहा है जैसा है, इतना आसान नहीं है। अब मैं कुछ उदाहरण आपके सामने, मतलब फैक्ट है, मैंने यूट्यूब पे पहले से डाले हुए हैं, और ऐसा नहीं है कि मैं ये बता रहा हूँ कि नहीं यार मेरे, मेरे सारे स्टॉक सही गए कि ढिंडोरा पीट रहा हूँ, ये नॉर्मल चीज़ है, ठीक है, प्रॉफिट हो गया, ख़त्म हुआ। पर प्रॉफिट आज आपको यह भी पता चलेगा कि अगर डेटा पॉइंट की मदद से अगर आप स्टॉक चयन करते हैं और उसके डेटा पॉइंट के आधार पे ही अगर आप खरीदते और बेचते हैं intraday में, तो मार्केट की दिशा किधर भी चली जाए, कितनी भी बड़ी मूवमेंट आ जाए, आपका स्टॉक जो आपने ट्रेड लिया है वो सही है, चाहे जितनी क्वांटिटी में आप बाई कीजिए, एक रुपये का भी लॉस नहीं होगा। और मैं उसका प्रूफ देता हूँ आपको।
यह मैंने सोमवार से शुक्रवार के बीच में कुछ कुल दस स्टॉक दिए थे, जिसमें से ब्रिटानिया एक ऐसा स्टॉक है जिसने अभी तक ब्रेकआउट नहीं दिया है। आज अभी तक उसने ब्रेकआउट नहीं दिया, हो सकता है कल दे दे वो। तो डेटा का आप ताकत समझिए कि इतने स्टॉक में से एक भी ऐसा स्टॉक नहीं है जिसकी मतलब कि स्टॉप लॉस तो छोड़िए, जो बाइंग प्राइस जहाँ से बाई की थी ना वापस वो भी आ गई हो। तो आप डेटा का मतलब डेटा की ताकत समझिए। अब मैं आपको बताता हूँ, सिप्ला, सबसे पहले हम सिप्ला का उदाहरण ले, लेते हैं। ये जिस रोज़ दिया था इस रोज़ मैंने इसको दिया था। ये कौन सी तारीख है? अट्ठारह तारीख का। उसके एक रोज़ पहले शायद मैंने वीडियो डाला था। सोमवार से मैंने डालने स्टार्ट करे हैं वीडियो डेटा के आधार पे। मैं ये नहीं बता रहा हूँ कि यार मैंने बहुत सही दिए और ये, मैं आपको सिर्फ डेटा की ताकत बता रहा हूँ कि डेटा अगर आपने बीट कर लिया, algorithm को आपको इंट्राडे में कमाना है तो ये तो पक्का है कि आपको उसको बीट करना पड़ेगा algorithm को, और वो इतना आसान नहीं है। डेटा को भी, डेटा को क्रैक कर लो आसानी से आप, फिर चाहे जिधर और चाहे मैंने एम आई एस क्वान्टिटी में खरीदोगे भरपूर पैसा मिलेगा। ब्रिटानिया का ये दिया, उस रोज़ ब्रेकआउट हुआ, पूरा मार्केट गिरा, लेकिन ये बाकायदा आराम से ऊपर ही गया। आईटीसी दिया, बिल्कुल ये दिया, ये तो अब ब्रेकआउट हुआ। मैंने पहले ही आज से चार कितने तारीख को बता दिया था, ये ये उन्नीस तारीख के रोज़ बता दिया था। एच डी एफ सी ये कल बता दिया था इसका ब्रेकआउट का, इसमें अच्छे पॉइंट मिले, कितने क्या मिले ये भी बताऊंगा। आप सिर्फ इनको समझने की कोशिश करिए डेटा को। मैं जो बता रहा हूँ कि कितना क्या मिला, क्योंकि जो मेरे को मिलना था वो मेरे को मिला। कल से आप बीमार हो गए तो मैं, मैं, मैं जो मैंने कमाया वो कोई आपके काम नहीं आ जाएगा। बस आप समझने के लिए इसको देखिए कि डेटा क्या चीज़ है। अगर सिंपल सा लॉजिक लगाओ कि आपको अगर कोई चीज़ फ्री में दी है या प्रोवाइड की गई है, मतलब फ्री का मतलब ये नहीं मैं बोल रहा हूँ कि कल से आप मेरे को फीस दो, मैं तो फ्री में ऐसे ही डालता रहूँगा। सिर्फ मैं जो भी डालता हूँ डेटा के आधार पे ही, और ऐसा नहीं है सार बहुत सारे फैक्टर होते हैं, उसके बावजूद मैं दो या तीन स्टॉक देता हूँ। इंट्राडे इंट्राडे का नियम है कि आप चाहे इंट्राडे में चाहे आप इंट्राडे में कमाए या ना कमाए, लेकिन अपना ओपनिंग बैलेंस कभी भी एक रुपया भी कम नहीं होना चाहिए। और स्टॉप लॉस में कि अगर किसी ने भी बताया आपको कि यहाँ से ख़रीद लो, ये स्टॉप लॉस ये टारगेट, समझ जाओ कि उसको खुद को नहीं पता। पहले तो यही पूछना उससे कि तेने तू खुद ट्रेड लेता है क्या उसमें। ये इतना आसान जो ये बता रहे हैं ये सब नटवरलाल होने, खैर वीडियो सारे देखनी चाहिए। ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि वीडियो, वीडियो चाहे जितना बुरा इंसान हो, चाहे जितनी मान लीजिए कि कोई फेक बता रहा हूँ, उसमें से बहुत से ऐसे पॉइंट होंगे जो आपके कभी ना कभी काम आएंगे। stock market में काम कर रहे हो तो आप अच्छे पॉइंट को नोट करते जाइए, सिंपल सी चीज़ है। और इंट्राडे में कभी भी हद से ज़्यादा माइंड लगाया ही नहीं जाता है।
आईटीसी बताया, एचडीएफसी हो गया, आईसीआईसीआई प्रू का बत, ये ब्रेकडाउन दिया इसने, ये आज ही का बताया, आज ही दिया इसने। कितने क्या पॉइंट है मैं एक्सेल में बताऊंगा, क्योंकि मैं खुद ट्रेड लेता हूँ, कितना क्या अर्न किया है मैं तो डेली काउंट करता हूँ, क्योंकि मैंने आपसे वादा किया कम से कम गिरी गिरी कंडीशन में ऐसे स्टॉक तो डंके की चोट पे दूंगा जिसमें आप चालीस पचास हज़ार तो हंसते हंसते निकालोगे, क्योंकि इंट्राडे में आप तभी सीखोगे जब आपके पास अर्निंग होगी। ये कोई स्कूल नहीं है कि आप मान लीजिए कि मार मार के घर वाले आपको बिठाएंगे और सिखाएंगे कि नहीं यार ये सीख stock market. Stock market में क्या है, जब तक आप किसी भी चीज़ में चले जाइए, जब तक आपके पास अर्निंग नहीं होगी आप कभी भी खासकर stock market का तो सोच ही नहीं सकते, क्योंकि इसमें अपनी एक चूक सीधा बैलेंस रिवर्स कर देगी। मतलब इसमें चूक का मतलब है कि अपना सीधा पैसा गया। तो आप ये चीज़ समझिए। ये कुल दस स्टॉक दिए थे, दस में से एक भी ऐसा स्टॉक नहीं है जिसका मतलब बाइंग प्राइस भी टच हुई है। ब्रिटानिया अब भी बोल रहा हूँ, आज नहीं तो कल ये ब्रेकआउट देगा, किधर देगा ये मैंने बताया हुआ है फर्स्ट वीडियो में ही शायद मैंने इसको दिया था, मैं चेक भी कर लेता हूँ कब दिया था, शायद सेकेंड वीडियो में दिया था। हाँ सेकेंड वीडियो में दिया था, आप चेक करना भी। पाँच सात अगले सोमवार से मैंने मतलब इसी सीरीज में ही दिए हैं सारे वीडियो, तो आप इसको देखना कैसे क्या ट्रेड लेने अच्छे से मैंने बताया हुआ डेटा से। अब आप बोलेंगे यार चलो ये टोटल दोस्तों दो सौ सात पॉइंट होते हैं जो मैंने बताया है, मात्र पाँच रोज़ के ट्रेड में दो सौ सात पॉइंट आपको मिले हैं। गिरी से गिरी कंडीशन में अगर, खैर ऐसी क्वांटिटी तो कोई ख़रीदता भी नहीं है, पर मैं बता रहा हूँ, मान लीजिए गिरी से गिरी कंडीशन में आपने सौ एक शेयर भी खरीदते खरीदे होंगे ना गिरी से गिरी कंडीशन, तो भी बीस एक हज़ार रुपये तो आप हंसते हंसते पाँच रोज़ में ही ले गए होंगे। और एक खैर मैं जो बता रहा हूँ इतना आसान भी नहीं है कि आपने सारे ट्रेड लिए होंगे या नहीं लिए होंगे, सिर्फ मैं ये बता रहा हूँ कि डेटा का पावर कितना है। आप इंडिकेटर ले लो कभी भी, और एक रहस्य की बात बताता हूँ, कभी भी इंट्राडे में पंद्रह मिनट पाँच मिनट ये कैंडल यूज़ ही नहीं होती है। जितने ट्रेड लेते हैं ये सब बेवकूफ़ बनाते हैं। जितना बड़ा मान लीजिए कि ये जितने बता रहे हैं, खैर इनको पता ही नहीं होगा कैसा होता भी है, पर मैं रियल बता रहा हूँ कि इंट्राडे में कभी भी पाँच मिनट चार मिनट की कैंडल, टेक्निकल का एक अपना नियम है, मैंने बताया ना कि वो विशेष समय पे ही विशेष टाइम फ्रेम टाइम फ्रेम पे विशेष स्टॉक पर विशेष दिन काम करते हैं। उसका खैर वो मैं आने वाले वीडियो में एक एक करके बताता रहूँगा, क्योंकि उसमें क्या है चेंज होते रहते हैं। आज मान लीजिए कि कोई सेटअप काम कर रहा है तो वो दो चार दिन में नहीं करता है, उसकी टाइम फ्रेम वगैरह सारी चेंज हो जाती है। वो बीट करना कैसा है वो आने वाले समय में अपन जानेंगे। मेन आप अभी अर्निंग करते सीखिए, ये नहीं सीखोगे तो वो चाहे जितने वीडियो डाल दो कुछ भी डाल दो, आप देख दुखा के भूल जाओगे। आपके खाते में जब तक पैसा नहीं आएगा आप कुछ भी नहीं करोगे।
अब आप मेन चीज़ दो सौ दो सौ सात पॉइंट मिले दोस्त मात्र दोस्तों मात्र पाँच रोज में। हँसते हँसते ऐसा भी नहीं कि ये टेंशन वाले थे कि यार स्टॉप लॉस हिट होगा ऐसा वैसा। सिंपल सी चीज़ें बताई हुई थी, आप वीडियो देखना जाके कि क्या बताया हुआ था। खैर सोमवार के लिए मैं और निकालूंगा स्टॉक, चाहे ट्रेड नहीं लोगे वो चलेगा, बड़ी क्वांटिटी में ट्रेड लो। मेरा नियम है कि खैर ये तो मैंने इतने क्या पता क्यों दिए मैंने इतने, वैसे मैं देता नहीं हूँ एक स्टॉक से ज़्यादा, एक दो स्टॉक से ज़्यादा बताना भी नहीं चाहिए, क्योंकि परफेक्ट ट्रेड लो, एक लो अच्छी खासी क्वांटिटी में लो, ताकि क्या है कि हमारा जो टारगेट है कि पचास साठ हज़ार जो भी आपका है वो आसानी से पार कर सको। और प्रॉफिट एक मतलब अपना नियम होना चाहिए कि प्रॉफिट एक नॉर्मल चीज़ होनी चाहिए। हम अगर आप stock market में काम कर रहे हैं तो प्रॉफिट आपके लिए एक नॉर्मल चीज़ होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि यार प्रॉफिट है तो बहुत खुश हो गए, ये नॉर्मल चीज़ है, ठीक है। पाँच रोज़ में दो सौ कोई अनोखा काम नहीं है, बहुत बड़ी बात भी नहीं है, है ना। लोग दुनिया तो <coughs> बीस बीस तीस तीस करोड़ रुपए भी उठाते हैं एक एक रोज, मैंने सुना है सात सात आठ आठ रोज में। तो ये तो नॉर्मल चीज़ है कि कोई इतना भी नहीं कि ये कम से कम पाँच छः महीने मान लीजिए कि मैं ऐसे ही ट्रेड देता हूँ, आपको प्रॉफिट होता है, तब माने कि नहीं यार थोड़ा बहुत नॉलेज है, और फिर आप भी उससे सीखने की कोशिश करिए। मैंने आपको बताया कम से कम पाँच महीने तो कंटिन्यू ऐसे स्टॉक दूंगा जो डंके की चोट पे होंगे, बिल्कुल फ्री दे रहा हूँ, ऐसा भी नहीं कि आपको बोल रहा हूँ पेमेंट लीजिए। सबसे आपसे मांगा क्या कि सब्सक्राइब कीजिए, आप समय पे आप देखिए, लाइक कीजिए। मान लो कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट में पूछ लीजिए, मेल कर दीजिए। इससे ज़्यादा आपसे कभी कुछ कहा ही नहीं है, न बोलेंगे आगे, क्योंकि मैंने तो बड़ा आश्चर्य होता है कि मतलब, मतलब नटवर लाल उन इतने बैठे हुए हैं कि मतलब कभी बोल रहे हैं कि यार आठ हज़ार जैसी रिकवरी उससे फास्ट होगी, मतलब कि मैंने तो खैर वो एक आ गया था तो मतलब ऊपर देखा उसका थंबनेल, और थोड़ी ही देर बाद उसका वीडियो आ रहा कि यार इसलिए मार्केट गिरा बैंकिंग के कारण। मतलब लोग दुनिया के व्यूज़ भी देखोगे तो दिमाग काम नहीं करेंगे। मैं क्या गजब, मतलब बना किस तरीके से रहे आप ये समझिए। और इन ऐसे अगर रहोगे तो आप हकीकत में आपके परिवार की सारी मेहनत चली जाएगी, आपकी कुछ भी नहीं बचेगा। मैं ये नहीं बोल रहा इंडिकेटर्स काम नहीं करते, बहुत अच्छे से करते हैं, उनका भी जैसे डेटा का नियम है वैसा ही है, उनको समझना और मुश्किल है। जितना आसान आपको जो चीज़ लग रही वो उतनी मुश्किल है, जो जितनी मुश्किल है वो बहुत ही आसान है, मामूली चीज़ है। अभी कुछ मत करिए आप, सिंपल सा मैं डेली दे रहा हूँ, मस्त कमाई है। समय समय पे मैं डालता रहता हूँ वीडियो जो काम के हैं आपके, जैसे कि स्टॉप लॉस का मैंने बता दिया आपको कब लेना कब नहीं। एक मैंने गैप अप गैप डाउन वाला डाला हुआ है, उसको देखना, उसमें खैर क्लियर नहीं है, मैं उसको फिर से डालूंगा क्या, आपको पता चल जाएगा कि गैप अप या गैप डाउन ओपनिंग हुई तो किधर जाएगा मार्केट, दो मिनट में पता चल जाएगा आपको। इधर उधर देखने करने की सोचने की गैप अप गैप डाउन में क्या है कि आपको <coughs> मुश्किल से तीन से चार पाँच सेकेंड में ही डिसीजन लेना पड़ता है। तो उसके लिए खैर आप जब तक, इसीलिए वो क्या है कि मैं फिर से डालूंगा उसको, थोड़ा लेट डालूंगा कि आप थोड़ा एक्टिव हो उसमें, क्योंकि इधर आप अर्निंग करो, अच्छी करो। जो स्टॉक बता रहा हूँ उसमें भरपूर क्वांटिटी उठाओ, क्या दिक्कत है जब सही जा रहे हैं। <coughs> न मेरे तो हमेशा ऐसे ही जा रहे हैं, ये आज से नहीं है। इन वीडियो का तो मैंने सोचा भी नहीं था कि ये डालूंगा, ये तो मैंने ये नटवर उनको देख देख के मैं सोचा कि यार अपन भी डाले, <coughs> पर पता चला कि अपने कोई रिस्पॉन्स मिलने वाला नहीं है इस चीज़ पे। ये आज मेरे को मजबूरी में बताना पड़ रहा कि इतने पॉइंट है, ये हर सप्ताह में ऐसे ही काउंट करूँगा, आपको बताऊँगा कितने लॉस का तो सवाल ही नहीं हो सकता है कभी कभार एक आधा हो, पर मे, मेरे इसमें आप नियम रखना। मैंने जो पॉइंट बताया है कि बाइंग प्राइस पे ही आप स्टॉप लॉस रखना, ऐसा ज़रूरी नहीं कि आप अब ख़रीदा तो ये पक्का है कि दो तीन बार उस प्राइस को टच होता है तो आप दो तीन रुपये नीचे रखना, वापस अपने मुंह में जाए उसको ट्रेव ट्रेवल करके अपनी प्राइस पे लिया लेके आ जाना स्टॉप स्टॉप लॉस को। स्टॉप लॉस का वीडियो डाला है उसको ज़रूर देखना। आपकी क्या है जो ये आप ट्रेड लेते हो इसका पूरा महत्व बदल जाएगा आपको, मतलब आपको समझ पूरा समझ में आ जाएगा कि कैसे क्या मतलब स्टॉक फाइंड आउट करते हैं। आपका सोचने का नज़रिया वो एक वीडियो से ही बदल जाएगा। आगे के मैं एक एक डालता रहूँगा, डाल ही रहा हूँ, पहले आप इसमें सहयोग करिए, क्योंकि मेरा क्या अभी <coughs> न्यू चैनल है तो उसमें क्या ना तो सब्सक्राइब है इतने और ना ही व्यू व्यूज़ है इतने। जिस रोज़ मेरे को लाइव स्ट्रीम का मिल गया ऑप्शन अनेबल हो गया, उस रोज़ मैं आपको डेली लाइव करके बताऊंगा। खैर लाइव में ये तो बोल नहीं सकता बाई या सेल कहाँ पर कर रहा हूँ, पर आप देख के तो आप अंदाज़ा लगा ही सकते हो कि मैं बाई कर रहा हूँ सेल। नहीं, मैं कभी छोटी क्वांटिटी में काम ही काम करना आपको भी नहीं बोलता हूँ कि आप काम करिए, अच्छी क्वांटिटी में करिए, जितनी ताकत हो उतनी आपने ट्रेड सही लिया है नहीं, बिंदास मार्केट को छोड़िए किधर जाए मार्केट। स्टॉप लॉस इसलिए हो सकता है अचानक कुछ ऐसा हो जाए कि जिससे मार्केट क्रैश हो जाए, उसके लिए है न कि आपने सोच ही लिया कि यार ये तो नुकसान अपना एक बार जो अपने अकाउंट में पेमेंट आ गया वो अपना है, फिर उसको यही सोचिए अगले रोज़ कि ये मैंने जेब से लगाया है, तब जाके आप उसमें इंट्राडे में आप प्रॉफिट कमाएंगे। वरना तो सब ये ऐसे डेली जैसे पाँच चार ट्रेड में मान लीजिए आपको प्रॉफिट भी हो गया तो एक ट्रेड में आप जाओगे सारा वहीं घूम फिर के जो आप सुबह से मेहनत करी साढ़े तीन बजे वहीं के वहीं बैठे रहे रहोगे, कोई मतलब ही नहीं रहेगा। तो आप ये डेटा का महत्व समझिए और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना। धन्यवाद।